जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिध जैन YouTube चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे है तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप प्ले स्टोर में आपको Self Study Classes का एप देखने बाला है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे आज हम पढ़ने बाले हैं भासा और बोली के बाले में ठीक है भासा से समंदेत बोहती महत्पूर यहां पर doubts और दोस्तो प्रस्ण आपके clear होंगे और हम आगे यहां पर पढ़ेंगे भासा की बारे में देखेंगे कि भासा क्या है भासा से सम्मंदे कई प्रशन पूछे जाते हैं दोस्तों आप से वैसे तो आप से बहुत सारे question बनते होंगे लेकिन कुछ doubts और दोस्तों कुछ प्रशन और आपके clear होंगे तो सबसे पहले तो यही आता है कि भासा बिचार बिनीमय का एक साधन होता है यानि कि दोस्तों अपने बिचारों को दूसरों के बिचारों को अपने तक जो पहुँचने का एक माध्यम होता है वो क्या कहलाती है भासा कहलाती है तो भासा बिचार बिनीमय का साधन है कामता प किसके अनुसार कामता प्रसाद गुरू के अनुसार ठीक है बाबुराम सक्सेना बोल ला है कि जिन ध्वनी चिन्नों द्वारा मनुस्त परस पर बिचार बिमर्श करता है उसे समाहत रूप में क्या कहते हैं भासा कहते हैं अब दोस्तो एक चीज आती यहां पर कि भासा के कित ठीक है ये आपको याद रख लेना आपसे यहां से क्योंचन बनता है वासा की सबसे चोटी यह काई क्या होती है तो आपका उत्त्र में बाटा गया यह इससे कसे क्रम को कितने क्रम में बाटा गया कितने भागों में रखा गया एक क्वेस्चन पूछा जाता है तो आपको याद रख लेना है कि आर भासा को प्राचीन भारती आर भासा यानि कि 1500 इसवी पूर्व से लेकर के 500 इसवी पूर्व की जो भासा थी दोस्तों उसे हम प्राचीन भारती आरभासा की अंतरगत रखते हैं ठीक है मद्यकालीन आरभासा 500 इसवी पूर्व से 1000 इसवी की जो भासा थी वो मद्यकालीन आरभासा कहलाती है आधनिक भारती आरभासा एक हजार इसवी से आज तक की जो भासा है वो क्या कहलाती है आधनिक भारती आरभासा तो आप से पूछा जाएगा कि आरभासा की बिकास को कितने भागों में रखा गया तो आप क्या बताओगी तीन भागों में रखा गया ठीक है प्राचीन भारत जिनमेंसे प्राचीन भारती आर्वासा की बात होती है तो ऐससे ऐस्टे आज तक की जो भासा होती है दोस्तो वो आधुनिक भारती आरभासा की अंतरगत तो यह question आपका clear हो गया कि भारती आरभासा की विकास क्रम को तीन भागों में रखा गया और वो यह तीन भाग इस प्रकार से थी ठीके अब भासा की विकास की परंपरा यह परंपरा भी कई बार पूचा जाता है दोस्तो तो यहाँ पर देखो बैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत से दोस्तो पाली, प्राकृत, ठीक है, अपभरंस, शौरसेनी, शौरसेनी से पुरानी हिंदी, ठीक है, शौरसेनी अपभरंस से, फिर दोस्तो आधनिक हिंदी, पस्चमी अपभरंस, पस्चमी ब्रंस और खड़ी बोली हिंदी इस प्रकार से अनेक भासाओं को यहाँ पर उदय हुआ जो आपसे कई बार पूचा जाता है ठीक है तो भासा की बिकास परंपरा आपसे पूची जाती है कि पाली का जो उदय हुआ वो किस से वाना जाता है लौकिक संस्क्रेट से ठीक है इस से ही सारी भासाओं का बिकास यहाँ से माना जाता है पाली प्राक्रेत अपरेंस सोरसेनी अपरेंस है ना और प्रानी हिंदी आदनेक हिंदी पस्चमी अपरेंस खड़ी बोली हिंदी इस प्रकार से इनका बिकास हुआ इसको आपको समझना है ठीक है अब दोस्तों इसके ब में एक बोली बोलते हैं और उसके 10-15 किलोमीटर बाद देखो तो दूसरा छेतर लग गया तो दोस्तों उसी बोली में कुछ अंतर आ बोली कहते हैं अगर बभासा के बोली बिख्सित होकर के दोस्तों उसका अगर रूप बढ़ जाए उसका बिकास हो जाए सहित रचना के अधार तक पहुंच जाए तो वो क्या कहलाने लगती है फिर बिभासा कहलाने लगती है तो बोली बिभासा बनती है और बिभासा के बाद क्या बनती है फिर भासा बनती है ठीक है तो इसको आपको याद रखे ना बोली बिभासा और भासा ठीक है हिंदी भासा का बिकास अपभरंस भासा से हुआ ये त ये क्या है अपवरंस और ये क्या है इनकी उपभासा है अब आपसे पूछा जाता है कि निम्न मैसे बताईए कौनसी उपभासा सौरसेनी अपवरंस से निकली तो आपका उत्तर होता है पस्चमी हिंदी, राजिस्थानी हिंदी, गुजराती ये सौरसेनी अपवरंस से इनका गुजरात पस्चमी राज गुजरात तो इसको पस्चमी राज गुजरात में सेर हैं सेर हैं तो पस्चमी से क्या बनाता पस्चमी हिंदी राज से बनाता राजस्तानी गुजरास से बनाता गुजराती और सेर हैं तो सौर सैनी इस सौर सैनी अब्रंस से इनका उदय होता ठीक पिर आती है मागदी अपरंच तो मागदी अपरंच से उद्य हुआ कौन सा बिहारी हिंदी का बंगला उडिया और असमिया में हम कैसे याद रखते हैं कि दोस्तो मगद के बिहारी का बंगला उड़ा असमिया में मगद के मगद के बिहारी का बंगला उड़ा असमिया में है तो कैसे यादर किया अपनने कि मगद के बिहारी का बंगला उड़ा असमीया में ठीक हैं तो इसको अपनने याद कलिया मागदी अपरण से निकली फिर दोस्तों महराष्टी अपरण से मराठी निकली ये तो सभी को पता है बिराचड अपरण से कौनसी निकली सिंधी निकली बिराचड़ ब्रंसे पैसाची से पंजाबी लहंदा बोले पंजाबी लहंगा पंजाबी लहंगा चाहिए तो पैसाची पैसाची बोले पंजाबी लहंगा के लिए पैसा चाहिए है ना घर में बोलते ना आप लोग बोले पंजाबी लहंगा के लिए पैसा चाहिए तो पैस पैसाची से निकली पंजाबी और लहंदा ये दो दोस्तो अपभासाई निकली ठीक है फिर खस अपभरंच से निकली कौन-कौन सी दोस्तो पहाड़ी गड़बाली और कुमावनी ये पहाड़ी के दोस्तो रूप माने जाते हैं इनको आपको याद रख लेना पहाड़ी गड भी हिंदी आ गई ठीक है मागदी अब्रण से बंगला उडिया असमिया ए निकली महराष्टी अब्रण से मराथी ठीक है ब्राचर से सिंधी और पैसाची से पंजाबी और लहंदा ठीक है खस अब्रण से पहारी गड़वाली और दोस्तों कुमावनी इनका वेकास हुआ ठीक से पश्चमी राजस्थानी और गुजराती तो हम यहाँ पर पश्चमी हिंदी को देखेंगे सबसे पहले पश्चमी हिंदी आ गई अब पश्चमी हिंदी से कौन कौन सी निकली एक तो कौर भी और कौर भी को क्या कहा जाता है खड़ी बोली कहा जाता है ब्रजभासा कन्य कन्यो जी हर्यानवी और बुंदेली ठीक है हर्यानवी को बांग्रूबी कहा जाता है ये भी याद रखते ना तो अपने याद किया था कि कानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभासा हरी के पास तो हर्यानवीika कवानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरी के पास है ना तो कवर भी या खड़ी बुली ब्रजभासा कन्नोजी हर्यान भी और बुंदेली ये पस्चमी भासा से इनका उदय होता है तो इनको आपको याद रखे ना आप से पूचा जाता है कि निमन मैंसे बताईए पस्चमी हिंदी की दोस्तों बोली नहीं है तो पस्चमी हिंदी की बोलियां ये मानी जाती है इनको आपको याद रखे ना ठीक है फिर बात करते राजस्तानी हिंदी की राजस्तानी हिंदी से निकली थी दोस्तों मारबाडी जैपूरी मेबाती और मालबी इसको आपको य आईए कौन सी राजस्तानी हिंदी की बोली नहीं है तो यह आपको याद रखे ना कि मारबाड़ी भी है जयपुरी भी है ना मेबाती भी है और माल भी ए राजस्तानी से संबन्द है ठीक है फिर बात करें दोस्तों अर्द मागदी अपरण्स गुजराती तो गुजराती अर मादी अपरण्स से जो अप भासा का उदय हुवा वो हुआ पूरवी हिंदी का हुआ अब पूरवी हिंदी से दोस्तों तीन बोलियों का उदय होता है वो कौन-कौनसी है अब दी भगेली और चटीस गड़ी अब अपन बोलते ना कि अब चटीस गड़ी अब चटीस पूरभी हिंदी की बोलियां मानी जाती है इनको हमें आद रहेंगे फिर बात करें दोस्तों मागदी अपड़ल्स की मागदी अपड़लंस से निकली कُनसी बहारी हिंदी लिस हcko बहारी हिंदी में हमने देखा कि भोजपूरी मग ही और मेथली एक मग मैथी एक भोजन में ये बिहारी हिंदी से निकली ठीक है तो आप से पूछा जाएगा कि निमनमे से बताएगे कौन सी बिहारी हिंदी की बोली नहीं है तो आपको पता होनी चाहिए कि भोजपुरी है मग ही है मैतली है एक भोजन में एक मग मैती ठीक है अब बात करते खस अप ब्रंस तो खस अप अप भरंस से कुमावनी, गड़वाली और नेपाली ये आप से पूछा जाएगा कि निमन मैंसे बताएगे कौन सी पहारी हिंदी से संबंदित है तो कुमावनी, गड़वाली और नेपाली ठीक है तो इनको आपको बहुत अच्छे से समझ लेना है दोस्तों पूरी की पूरी पहुची जाती है सौर सैनी से पस्चमी हिंदी, पस्चमी हिंदी से खड़ी बोली, ब्रजभासा, कर्नोजी, हर्याणी भी बुंदेली, राजस्तानी से बात करने तो मारबाडी, जैपूरी, मेवाती, मालवी, अर्द मागदी से बात करने तो पूरवी हिंदी, अबदी, बगेली च्छतीस गड़ी मागदी अब्रण से बिहारी हिंदी निकली बोजपुरी मघी मैतली हो गई इसकी ठीक है पहारी हिंदी से निकली कौन सी कुमावनी गलबाली और नेपाली इनको भी हमें याद रख लेना फिर बात करेंगे हम राजभासा की तो राजभासा का साब आपको याद रख लेना और भारतिय संबिदान द्वारा 14 सितंबर 1909 इस भी को हिंदी भासा को राजभासा के रूप में सुईकार किया गया था कब 14 सितंबर 1909 को इसलिए हम 14 सितंबर को हिंदी देवस मनाते हैं आपको पता है ये भी याद रखना आप से पूछा जाता है कि 14 हिंदी देवस कम मनाते हैं तो आप बताओगे 14 सितंबर को ठीक है भारतिय संबिदान के भाग 17 अनुच्छे 343 से 359 तक हिंदी की संबिदान के स्तिती पर प्रिकास डाला गया ये भी आपको याद रखने है भाग 17 में है ना 343 से 359 तक जो अनुच्छे हैं ये भासा से संबंदेत इसमें प्रावधान है ये भी आपको याद रखने है 14 सितंबर 1949 को दोस्तो हिंदी भारत की राज भासा बनी इसको रखा गया भाग 17 अनुचे 343 तक भासा से संबंदेत प्रावधान रखे गया संबिदान में इसको भी आपको याद रखने ना ठीक है फिर यहा आठ भी अनुसूची ठीक है संबिदान की जो आठ भी अनुसूची है दोस्तों इभासाओं से सम्देत थे और इसमें 22 भासाइं है 22 प्रादिश्रीख भासा जिन में पूछा जाता है आपसे कोस्चन बनेगा कि निम्न मैंसी बताईए कौन सी संबिदान की आठ भी अनुस जावी, मराथी, मले आलम, शिंधी, कॉंकडी, मनीपुरी, नेपाली, बोडो, डौंगरी, मैतली और संथाली यह मानी जाती हैं अब यहाँ पर यह मैतली आया दोस्तों मैतली यह भी बिहारी हिंदी की बोली है और यहाँ पर हिंदी को भी आठवी सूची में दर्जा दिया गया और अलग से मैतली को भी दर्जा दिया गया हिंदी दिवस कम मनाते इसके बारे में पड़ा था आज दोस्तों अभ्यास की थोड़ी सी बात हो जाए है ना सभी लोग तयार हैं बताने के लिए तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को लाइक कर देना जिन भी सातियों ने से स्टड़ी क्लासेस एप डाउनलोट कर लेंगे और हिंदी साहित का अगर आप दोस्तों सुपर्टेट जूनियर सुपर्टेट एक्जाम की तयारी कर रहे हैं या पिर टीजीटी पीजीटी या पिर दोस्तों मास्टर के अडर किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं और ब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रजब्रज अब पश्चमी हिंदी के अंतरगत आती है तो पश्चमी हिंदी उपभासा का जो उदै हुआ है वो सौर सैनी आप भ्रंच से हुआ है यानि कि आपने जो उत्तर बताया सौर सैनी वो सी नमबर आपका बिलकुल सही हो जाता ठीक है फिर अंगला क्वेस्चन आपसे पूछा ज पूछे जाते हैं तो चार में से आपको चैन करना है कि आगरा में कौनसी बोली बोली जाती है कमेंट में लिखिएगा जल्दी से दो सेकंड में और सातियों आपके दो सेकंड होते हैं पूरे और आपने बिलकुल सही आंसर बताया बोलिस्तर आगरा की बात करोगे तो ये भासा का छेत्र है और ब्रज भासा पस्चमी हिंदी से दोस्तों निकलती है इसको भी आपको याद रख लेना ठीक है अंगला क्वेश्चन आपको बताना कि इन मैंसे कौन सी लिपी नहीं है कौन सी लिपी नहीं है अर्बी गुरु मुखी देव नागरी या अंगरे जी बता अंगरी लिपी भी पड़ी है कौन सी लिपी नहीं पड़ी तो आपका सही उत्तर आया है किसर अगर लिपी की बात करोगे तो यह जो अंगरे जी है अंगरे जी के लिपी नहीं है यह तो एक भासा है है ना तो उत्तर कहां चला जाता आपका डी की तरफ अंगरे जी आपका का उदय हुआ था वो मागदी अपभरंस से हुआ था हैना मगद के बिहारी का बंगला ओडा असमिया में हैना तो बिहारी दोस्तो उडिया असमिया यह सभी काई के अंतरगात आती हैं मागदी अपभरंस से इनका उदय हुआ ठीक है अब आप से पूछा गया कि बिहारी से किसका संबंद नहीं है पूछा है नहीं है पूछा है तो नहीं है कौन सा नहीं है पूर्वी हिंदी से ठीक है बर रहे हैं आपसे gosh very good बहुत बड़िया अंगला कॉस्चन है मग downloading किस प्रदेश की बोली है मगी बताना किस प्रदेश की अपनने यहां पर पढ़ा था कि जो मगी है यह बिहारी हिंदी की बोली है मैतली है यह भी बिहारी हिंदी की है पश्चमी भोजपुरी ये भी बिहरी Candi के अंतरगत आती है अब आप से पूछा गया की मगही किस प्रदेस की बोली है ये बिहार की है मगही का उनके है ये बिहार की है तो भी नम्मर आपका बिलकु सही हो जाथा है फूछा गया है question फिर अंगला question है यहाँ पर कि सिंधी भासा का विकास अपवरंस की किस बोली से माना जाता है सिंधी भासा का आपको विकल्प दिये जाएंगे उससे पहले आप बिना विकल्प के भी उत्तर बता सकते हो शिन्धी भासा का विकास किस अपर्हंच से माना जाता है जल्दी से कमेंट में लिकिएगा और यह रहे आपके दोस्तों 4 विकलब कौन कौन से सबसे पहला विकल्प है आपका ब्राचड दूसरा विकल्प आपका है दोस्तो पैसाची तीसरा मागदी और चौता है दोस्तो अर्ध मागदी तो ये बताना है आपका कि जो सिंधी है सिंधी इसका उदय जो होता है वो किस से होता है सिंधी का बताना है तो आती है तो सिंधी में आपका उत्तर चला जाता है ब्राचल आपका बिलकुल सही हो जाएगा सिंधी भासा का बिकास जो हुआ है वो ब्राचल अपर फ्रेंस से माना जाता है यानि यह नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएगा ब्राचल अपर फ्रेंस ठीक है यहाँ पर पहंदा ूर पज्जाबी का उध़ हुआ ठीक है ये अंगला ओस्चन आपको बताना है कि मुंदा भासा परिवार का छेत्र राजस्तान िए प्रदेश तमिल लाडू यह फिर चोटा नांकपुर का पठ्थार यह चोटा नांकपुर का पठ्थार बताई जल्दी से मुंडा भासा का छेत्र कोंशा है इसका उत्तर आपको बताना हमने कई ये छेत्र पड़े है राजिस्तान पड़े है राजिस्तानी भासा भी पड़ी है है ना दोस्तों तो यहां पर मुंडा भासा परिवार का जो छेत्र माना जाएगा तब आपने उत्तर बताया कि सरमुंडा भासा परिवार का जो छेतर है वो छोटा नांगपुर का पठार है और उत्तर चला जाता है बिकल्प नमबर D के साथ ठीक है D आपका सही हो गया अंगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जहांसी जालौन हमीरपुर में कौनसी बोली बोली जाती है इसे क्वेश्चन कई बार आते हैं दोस्तों तोड़ा सा आपको अभ्यास करने की जहूरत है जासी जालौन हमीरपुर में कौनसी बोली प्रचले थे बुंदेली कन्नोजी ब्रजभासा या फिर मालवी बताईए शबी का कमेंट आने चाहिए क्योंकि आप जासी को जानते है जालौन हमीरपुर इन सभी को जानते हैं इन स्थानों को जानते हैं और इन में बोली जाती है बुंदेली और बुंदेली का उदय हुआ पस्चमी हिंदी से और पस्चमी हिंदी का उदय हुआ किस से सोरसैनी अपर ब्रंच से ठीक है तो यह बुंदेली याद रख लेना ज शासी जालोन अमीरपूर का जो छेत्र है यहाँ पर बुंदेली बोली बोली जाती है ठीक है अंगला कोस्चन आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर कि भोजपुरी बोली की उत्पत्ती हुई तो कैसे हुई अर्दमागदी अप्प्रेंश से हुई शुर्चैनी अप्प्रें कि बिहारी हिंदी के अंतरगत आती है और बिहारी हिंदी का जो उदय हुआ है वो हुआ है किस से मागदी अपरणस से अपनने पड़ा था कि मगद का मगद के बिहारी का बंगला उड़ा असमिया में तो दोस्तों बिहारी बंगला उड़िया और असमिया के मागदी अपरणस आदुनिक दोस्तों भासाओं मैंसे किसका सम्मंद अपवरंस की पैसाची बोली से है पैसाची से बताइए हैना मैंने आपको कई बार याद करवाया है कि अगर दोस्तों पंजाबी लहंगा लेना है तो पैसा चाहिए पंजाबी लहंगा लेना है तो क्या चाहिए और यहाँ पर हो जाएगा पैसाची यानि कि पैसाची से जो उदय होता है वो पंजाबी का होता है ठीक है और उत्तर आपका C की तरफ चला जाता है अंगला क्वेस्चन आपके लिए मगी किस उपभासा की बोली है प्रश्न किरमा के ग्यारा सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों जिन भी साथियों को कोर्स में एडवीसर लेना है 25 तारीक तक आप एडवीसर ले सकते हैं और पढ़ सकते हैं मगी बताना किस उपभासा की बोली है तो यह मगी आसान है और अपनने पढ़ा भी है इसके पहले क्या पढ़ा है मगी ही है ना भोजपूरी और मेतली बोली सर यह जो है यह बिहारी हिंदी की उपभासा मानी जाती है कौनसी मगी ही तो उत्तर आपका कहा चला जाता है बिकल्प नमबर डी की तरह बहुत बढ़िया सभी लोगों ने बिलकुश रही आंसर बताए हैं अब आपको बताना है दोस्तों गयाल भायाल भूत कालेक या पर बुंदेडी बविस्थिकालेक गयाल भायाल यह जो सब्द आते हैं दोस्तों कि बताए किस बोली से सम्मंदित माने जाते हैं अगर आपने थोड़ा सा अनुभाव किया होगा बोजपुरी फिल्मों को देखा होगा तो गयाल और भायाल यह बोजपुर दोस्तों भूत कालेक यह गयाल आदी गयाल भयल यह बोजपुरी भूत कालेक से सम्मंदित माने जाते हैं और उत्तर चला जाता है विकल्प नमर एक की तरफ ठीक है अंगला क्वेश्चन खड़ी बोली हिंदी का अन्ने सही नाम है तो क्या है अन्ने सही नाम बताना नौकें खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरी के पास कानो से बनाता कन्योजी खड़ी से बनाता खड़ी बोली खड़ी बोली को क्या कहा जाता है आपने उत्तर बता दिया बोली सर कौरवी में टिक कर दो मैंने कौरवी लगा दिया और उत्तर सही हो गया आपका खड़ी बो लोगोंने बिलकुँ सही आंसर बताए हैं फिर अंगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों अदो लिकित मेंसे एक भोजपुरी का छेतर नहीं है तो कौशा नहीं है बोजपुरी का छेतर नहीं है बताना है देबरिया इलाहवाद मिरजापुर या फिर बलिया भोजपुर ये भोजपुरी का छेतर नहीं माना जाता है लाहवाद और तरसी की तरफ चला जाता है ठीक है अंगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा फैजाबाज जनपद में बोली जाने बोली जो बोली है वो कौनसी है बताए खड़ी बोली बगेली ब्रजभासा या फिर अब फैजाबाज जनपद में बोली जाने बाली बोली कौनसी है तो आपको ये जो दोस्तो अलग-अलग बोलीयों के छेतर हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए उनको भी हमें पढ़ना है फैजाबाज जनपद में जो बोली बोली जाती है वो बोली जाती है कौनसी अब धी कौ बही अबदी है जिसमें पदमाबत लिखा गया ये बही अबदी है दोस्तो जो पूर्वी हिंदी से जिसका बेकास होता है निम्न वैसे कौनसी भासा देवनागरी लिपी में लिखी जाती है देवनागरी लिपी में बताना है कौनसी लिखी जाती है डौंगरी मराठी कई बा जाती है, वो लिखी जाती है मराथी, कौनसी मराथी, most important question वड़िया प्रशने और अंगला question आपकी स्क्रीन पर, आधनिक भारतिये भासाओं का बिकास किस भासा से हूआ है, प्रशने किरमांग 17, आधनिक भारतिये भासाओं का बिकास किस भासा से हूआ, सोर्सेहनी से, पर अपनने कई बार पड़ा है कि सर जो आधनिक भारतिय भासाओं हैं इनका जो बिकास हुआ है वो सीधा सीधा भारतिय भासाओं का माना जाता है तो अप भरंच से हुआ है अप भरंच के अनेक वेदों से स्वार से नहीं मान लो माग दी मान लो अर्द माग दी मान लो है न तो कुल में लाके हम कह सकते हैं कि अप भरंस से हुआ है ठीक है आधने एक भारती भासाओं का अंगला कॉस्चन आपसे पूछा जाता है कि ब्रजबुली नाम से जानी जाती है तो कौनसी ब्रजबुली नाम से हैना ब्रजबुली नाम से ब्रजबुली नाम से ब्रजबुली है जो ब्रजबुली के नाम से जानी जाती है और आपने प्रश्न किरमांग 18 का उत्तर जो चैन किया है वो किया है पुरानी बंगला और आपका उत्तर चैन सही हो जाता है पुरानी बंगला राइट अंसर हो जाता है डी नमबर विलको राइट अंसर इनमें बिहारी हिंदी का रूप नहीं है तो कौन्स्ट नहीं है प्रश्ण किरमां कुन्नीस भासा को बहुत अच्छे से पढ़ना है बोलियों को बहुत अच्छे से पढ़ना है दोस्तों एक मैंने बढ़िया ट्रिक से भी वीडियो बनाया है बोलियों का और भासा का सर्च कर लेना यूटूब में है अमगी ही भी है ये अबदी नहीं है ये अबदी तो पूर्वी हिंदी की है है ना पूर्वी हिंदी के अंतरगत तीन वोलियां आती है अबदी बगेली और चथीजगडी ठीक है बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप है तो क्या है बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप अबदी यहाँ पर question थोड़ा सा गलत पूछा गया बरतमान हिंदी का पूछा गया तो बरतमान हिंदी का जो प्रचलित रूप माना जाता है दोस्तों वो खड़ी बोली माना जाता है खड़ी बोली यह बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप है ठीक है तो यहाँ पर उत्तर आपका खड पूछा जाए कि सबसे बड़ा भासा परिवार कौनसा है तो आप क्या लगाओगे भारोपिय परिवार ठीक है अब आपसे पूछा गया कि भारोपिय परिवार की कौनसी भासा नहीं है तो आपको उत्तर चैन करना है मराटी भारोपिय की है गुजराती भारोपिय भासा परि विडियो को तो किस तिथी को हिंदी को राजभासा बनाने का नरना लिया गया ये question कल आपने बताया था कल आपको challenge प्रशन के रूप में इस प्रशन का दिया गया था और बहुत सारे लोगों ने जो दोस्तों बताया है उत्तर वो बताया है क्या 14 सितंबर 1949 है ना ये आपका C की नंबर बिल्कुल सही है था अब आज का session अपन स्टार्ट करेंगे आप लोग तयार रहे हैं उत्तर बताने के लिए आपको बताना है दोस्तों कि बर्स 1955 में गठेत प्रिथम राजभासायोग की अध्यक्ष कौन थे आपको बताना है 1955 में गठेत प्रिथम राजभासायो कि अध्यक्ष कौन थे कई बार एक्जाम में पूछा गया और चार विकल्प है हमारे सामने तब आपका राइट आंसर क्या हो जाता है 1955 में दो सेकंड आपको दिये जाएंगे फटा फट से उत्तर बताएंगे और आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है कि सर बी जी खैर साब जो थे कि 1955 में गठेत राजवास आयोग के क्या थे अध्यक्ष थे और उत्तर चला जाता है विकल्प नमर एक ती तरफ ठीक है ये नमर आपका बिल्कुल सही हो जाता है अंगला कॉस्चन आप से पूछा जाएगा बगेली बोली का संबंद किस उपभासा से है बगेली का स समद चार विकल्प हैं दो सिकंड आपको दिये जाते हैं हमने दोस्तों बगेली को कई बार पड़ा है ना और अपने पड़ा था अब 36 गड़ी यानि कि आ से अब दी बा से बगेली और 36 गड़ी से 36 गड़ी इसका समद कौन से है इन तीनों का इन तीनों का शमद्ध है पूर्वी हिंदी और पूर्वी हिंदी की तीन वोलियां है अब 36 गड़ी अब दी बगेली और 36 गड़ी ठीक है अंगला question अंगला question है भासा के आधार पर राज्यों की पुने सरिचना किस वर्स की गई इस वर्स पर की गई भासा के आधार पर बताईए 1952, 54, 53 या फिर 56 में ये question तो कई बार आया है और पूचा ही जाता है GK में भी पूच लिया जाता है हिंदी में भी पूच लिया जाता है ऐसा question है, all rounder question GK में भी आता है तो यहाँ परियाद रखेना की भासा की आधार पर राज्यों की पुने सरेचना किस वर्स की गई थी तो आपका right answer है 1956 में कब की गई थी 1956 और D number आपने बिल्कुल शही बताया ठीक है, D number अंगला question आपको बताना की भासाई आधार पर सरप्रतम किस राज्य का गठन किया गया भासाई आधार पर बताना है दोस्तों वो राज्य कौनसा है ये question भी जीके का भी है और हिंदी का भी है तो बताओ भासाई आधार पर सरप्रतम किस राज्य का गठन हुआ है तो आपका right answer क्या होना चाहिए ख़ाई बताओ भासाई आधार पर राज्य की अगर बात करोगे तो आप लगा देना आंध प्रतम किए गठन किए गया ओर उत्तर चला जाता बिकलप नमबर डी की तरफ खीके हिंदी बासा की बोलियों कि बर्गीकरन कि आधार पर 36 गड़ी बोली है क्या है पूर्भी हिंदी है पश्च्मी हिंदी है पहारी हिंदी क्या फिर राजस्थानी हिंदी क्या है हिंदी भासा की बोलियों के बर्गी करण की आधार पर 36 गड़ी बोली क्या है बताईए बोली सर अबदी, बगेली और 36 गड़ी ये पूर भी हिंदी के अंतरगत आती हैं तो तर आपने लगा दिया विकल्प नमबर A और आपका राइट अंसर हो जाएगा A नमबर ठीक है अंगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है साथियो कि भारतिय संभिदान के किन अनुच्छेदों में राजभासा संबंदी प्रावधान का उलेख है बहुत बड़ यह प्रस्ण हैं अनुच्छेदों में हैं अनुच्छेद 343 से 359 अनुच्छेद 434 से 445 अनुच्छेद 359 से 363 अनुच्छेद 453 से 464 तो सरल क्वेश्चन है पूछा भी जाता है लेकिन सभी से बनेगा भी कि भारतिय संभिदान के किन अनुच्छेदों में राजभासा संबंदी प्राव तक अनुचे 343 से 351 तक ये राजवासा समंदी इसमें प्रावधान का उलेख है और बिकल्प नमबर ए आपका बिल्कुल सही हो जाता है अंगला क्वेस्चन है उर्दु भासा किस भासा की लिपी है बताईए उर्दु भासा किस भासा की लिपी मानी जाती है हिब्रू की अर उर्दु भासा की उर्दु भासा किस भासा की लिपी है ये आपसे पूछा गया तो उर्दु भासा जो है वो फारसी की लिपी है काई की फारसी और उत्तर किस की तरफ चला जा तब विकल्प नमबर डी की तरफ ठीक है इस छोटे छोटे क्वेस्चन आपके कई बार अंग्रे जी को 22 भासा हैं जो आमारी संभीदान की आठबियन इस सूची में संभलित की गई है उन 22 भासाओं में से अंग्रे जी को सामिल नहीं किया गया जबकि अंग्रे जी को राज भासा का दर्जा प्राप्त है दोस्तों 30 का उत्तर आपको बताना है तो अंग्रे जी भा खड़ी बोली किस हिंदी की भासा है खड़ी बोली किस हिंदी की भासा है किसका उत्तर आपको चैन करना है चैन करेंगे सभी लोग यहां पर आ जाते हैं खड़ी बोली किस हिंदी की भासा मानी जाती है किसका उत्तर आपको चैन करना है क्या सही हो जाएगा तो खड़ी बोली हिंदी खड़ी बोली किस हिंदी की भासा मानी जाती है तो बोली सर ये खड़ी बोली का आपने पड़ा था कि खड़ी बोली को कौरवी भी कहा जाता है कौरवी कहा जाता है इसका ये करने नाम क्या है कौरवी है और दोस्तो हिंदी का जो बर्तमान में प्र आरभासा किससे कहा गया मद्यकालीन आरभासा किससे कहा गया पूर्वी हिंदी को प्राकृत हिंदी को पहारी हिंदी या फिर बिहारी हिंदी को तो बताइए मद्यकालीन आरभासा किससे कहा गया आंसर आपको चैन करना है और आपने जो चैन किया है कि सर मद्यकालीन आरभास तक ही अगर आप बात करोगे तो उत्तर आपका सही हो जाता है क्या विकल्प नम्मर V प्राक्रित हिंदी को मद्य कालीन आरभासा कहा गया और राइट आंसर आपका हो जाएगा विकल्प नम्मर V जो की सभी लोगों ने बताया अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है अंगला क्वेश्चन आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा स्वार से अनी अपवरंच से कौन सी भासा बिक्सित हुई चैन करिए सभी लोग स्वार से अनी अपवरंच से कौन सी भासा बिक्सित ह पूरवी हिंदी, बिहारी, पस्चमी हिंदी या फिर लहंदा इस सौर से अनी अपभरंस दोस्तों आपनने देखा कि जो हिंदी की बोडियां है वो किसी ना किसी अपभरंस से है ना दोस्तों उनकी उत्पत्ती हुई है और बेक्सित हुई है तो सौर से अनी अपभरंस से के खड़ी बुन्देडी ब्रज भान हरी के पास कन्यों जी खड़ी बुन्देडी ब्रज और हर्यान भी यह मानी जाती है जो सबसे अधिकद्ध है यह कुशचन आप से कई बार पूपट पूचा गया जिस रूपमें सबसे अधिक प्रелей है से अधिक प्रिशिद्ध है ये कोश्चन तो कई बार आया है दोस्तों ये कोश्चन आप से कई बार पूचा गया कि हिंदी की विस्ष्ट बोली ब्रज भासा किस रूप में सबसे अधिक प्रिशिद्ध है तो किस रूप में हैं राम दीला के रूप में हैं गद भासा के रू और आपने भक्तिकाल में देखा होगा कि भक्तिकाल में दोस्तों सूर्दास क्रश्न काब धारा के कभी थे और क्रश्न काब धारा में जो है दोस्तों ब्रज भासा में अधिकांस काब लेखे गए है ना तो यह दोस्तों काब की भासा थी ब्रज भासा के क्या थी काब भासा और उत्तर हो जाता है बिकल्प नमर D है ना मग ही किस उपभासा की बोली है मग ही बताना है आपको मग ही यहाँ पर चार बिकल्प है मग ही के बारे में आपको थोड़ा से चैन करना है कि यह किस उपभासा की बोली है राजिस्थानी की है पूर्भी हिंदी पस्चमी हिंदी या फिर बिहारी हिंडी की मग ही किस उपभासा की बोली मानी जाती है तो यहां पर आपको पता है अपने पड़ा था कि भोजन में एक मग मैथी एक मग मैथी का है मैं भोजन में तो इसको याद रखने हैं बोले बिहारी के भोजन में एक बग मैथी डाल दो तो बिहारी से ब बोलियां हैं दोस्तों ये बिहारी हिंदी के अंतरगत आती हैं और मग ही भी बिहारी हिंदी के अंतरगत आती हैं बोले भोजन में एक मग में अथी है ना ऐसे हमें याद रखना है अनुचे तीन सो इंक्यावन में किस विसाय का वर्नन है ये चार विकल्प है हमारे सामने और तो 351 में आपको बताना है कि संभिदान के नुच्छे 351 में किस विसाय को लेकर के वर्नन है प्रावधान है इसका उत्तर आपको चैन करना है तो आपने बिलकुल शही आंसर चैन किया है और वो आंसर क्या है आपका वो है दोस्तो बिकल्प नमबर D कि हिंदी के विकास के लि सही अनुकरम कौन सा है सही अनुकरम बताना है कौन सा है पाली प्राकरत अपरण्स हिंदी प्राकरत या हिंदी है ना और एक और अपना ओफ्सन यहां आ जाता है इसको भी अपन देख लेते हैं स्वरी यहां पर आता है किस ओफ्सन को भी इसको देख लेते हैं यह आपका यहां पर की हिंदी पाली प्राक्रेट ठीक है तो कोई बात नहीं यहां से आपको बताना है तो सबसे पहले कौन सी आई दोस्तो है ना संस्क्रेट यहां संस्क्रेट चारों आफ्सन में सबसे पहले नहीं है तो Sanskrit छोड़ दो, ठीक है, कौन सी आ गई, पाली, प्राकरत, अपवरंस, और फिर हिंदी, यानि कि अपना उत्तर क्या हो जाएगा सही, एक नमबर ही हो जाएगा सही, ठीक है, एक नमबर आपका सही हो जाएगा, जो आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है, अंगला question है, अंग प्रचार सबा का मुख्याले कहां इस्तित है, दक्षिन भारत हिंदी प्रचार सबा का मुख्याले कहां इस्तित है, ये question आपको बताना है, हैदराबाद में, बैंगलोर, चिन नई, या फिर मैसूर में, most important question जो आप से पूछा गया, कि दक्षिन भारत हिंदी प्रचार सब प्रवा का जो मोख्याला है। उत्तर प्रदेश की बोली नहीं है। बताइए। और ब्रच तो है अब दी भी है बगेली भी है बोजपुरी भी है लेकिन कौनसी नहीं है बगेली नहीं है यह बगेल खंड से संबंदित आती है दोस्तों मद्द प्रदेश के कई हिस्तों में बगेली बोली जाती है ठीक है तो यह बोली उत्तर प्रदेश से संबंदित नहीं है कौनसी बगेली और ये बगेली पूर भी हिंदी से संबंद रखती है संबंदे थे ये आपको याद रखती है अब आपको बताना है साला और जामात को 36 गड़ी में क्या कहते हैं बताइए 36 गड़ी बोली में ये 36 गड़ी पूर भी हिंदी की है दोस्तों तो साला और जामा को साला और जामात को 36 गड़ी में क्या कहते हैं ये question पूछा गया है और उत्तर है कि साला को सारा और जामात को जांबर है ना सारा और जांबर ये 36 गड़ी में कहा जाता है और उत्तर भी नंबर आपका बिल्कुँ सही हो जाता है थीक है फिर अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बहराईच सुल्तान पूर रायबरेडी किस बोली के छेतर है जाते हैं बहराईच सुल्तान पूर राय बरेली किस बोली के छेत्र है 36 गड़ी बगेली ब्रजभासा या फिर अबदी के बताईए कोस्चन का अंसर बहराईच सुल्तान पूर राय बरेली किस बोली के छेत्र माने जाते हैं तो आपने बिलकुर सही आंसर चैन किया है कि डी आपका अबदी बिलकुल शही हो जाएगा इनको आपको डी नमबर याद रखना ठीक है आयाओ सब्द निम्न मैस से किस बोली का सब्द है बताईए आयाओ जो है किस सब्द बताओ किस बोली का सब्द है ऐसे भी question आते हैं ये कुछ गिने चुने सब्द होते हैं जो आप स पूछे जाते हैं तो किस बोली का सब्द है चार विकल्फ है भोजपुरी अबदी खड़ी बोली या फिर ब्रज भासा के तो ये right answer आपको चैन करना है और बोली सर इतना अच्छा question है इतना सरल question है कि आयाओ सब्द किस बोली का सब्द है तो उत्तर चला जाता है ब्रज की बार आया और मैंने भी आपको बताया है कि पश्चमी हिंदी में दोस्तो हर्यान भी और खड़ी बोली ऐसी है जैसे हर्यान मी का दूसरा नाम बांगरू है और दोस्तो खड़ी बोली का जो दूसरा नाम है जो आप से पूचा गया है वो तर तो आपको बताना है कि बोली सर खड़ी बोली को किस अन्य नाम से जाना जाता तो तर चला जाता है कौरि बोली कौरि बी यानि बी आपका सही हो जाएगा भासा बैसादन है जिसके द्वारा मनुस्त अपने बिचार दूसरों तक भली बांती प्रगट कर सकता है ये कथन किसका है एक कथन आपको बताना है एक कथन kis का है तो भासा बहसा आदन है जिसके द्वारा मनुस तर अपने बिचार दूसरों तक भली भाती प्रिगट कर सकता है एक कथन किसका है तो एक कथन और एक क्वेस्चन ये बहुत ही बड़िया है कई बार पूचा गया है और एक कहा था का नमता प्रसाद गुरू ने कि भासा बहसादन है जिसके द्वारा मनोश से अपने वेचारों को एक दूसरे तक भली भाती प्रिगट कर सकते हैं और उत्तर आपका बी की तरफ चला जाता है बी नमबर आपका बिलकुल सही हो जाता है तो भारत के भासा की सबसे चोटी एकाई किसे कहते हैं ये क्वेस्चन तो कई बार पूछा गया हर एक्वेस्चन पूछा जाता है कि भासा की सबसे चोटी एकाई कौनसी है सब्द वेंजन स्वर या फिर वर्न भासा की सबसे चोटी एकाई हमें बताना है सबसे चोटी एकाई कौनसी है तो आपको दो सेकंड दिये जाते हैं आपको चेन करना है वासा की सबसे चोटी एकाई बता ना है और यहाँ पर आपका बिलकुज सही आंसर हो जाएगा वर्ण या फिर अक्छर फेना जिसे धवनी भी कहते हैं वर्ण भी कहते हैं अक्छर भी कहते हैं कि वहीं आप अगर पूछ लिया जाए कि भासा की सबसे चोटी सार्था के काई कौन सी है तो सार्था के काई होती आपकी सब्द भासा की सबसे चोटी सार्था के काई होती है सब्द और भासा की सबसे चोटी काई होती है वर्न वनी या फिर अक्छर ठीक है अंगला कोस्चन अंगला हिंद किस भासा परिवार की भासा है भारोपिये दिर्वन आस्ट्रिक या फिर चीनी तिबबत तो बताईए चीनी तिबबती किस भासा परिवार की आपने देखा होगा भासा परिवार आपने पढ़े होगे सबसे बड़ा भासा परिवार माना जाता है दोस्तों अपना भारोपिय परिबार है ना और जो हिंदी है यह हिंदी भी भारोपिय परिबार से ही संबंदेत होती है जो की आंसर आपने बिलकुल सही लगाया है यह नमख्वर आपका बिलकुल चाहिए अंगला कोउस्चन यहाँ पर हम देखेंगे हिंदी भासा का जन्म हुआ तो अपब पताना है चार विकल्प है हमारे सामने यहां बहुत सारे लोग कन्फ्यूज हो जाती हैं लेकिन आपको याद रख लेना है कि हिंदी भासा का जो विकास हुआ है जो जन्म हुआ है वो अप भ्रेंस से माना जाता है ठीक है अगर आदी जन्नी की बात करें तो संस्कृत पर हम यानि कि आपका जो एक नंबर है वो एक नंबर बिल्कुछ हो जाता है अपन देखते हैं आप ब्रेंस की विवन अवस्ताओं से जैसे सौरसेनी हिंदी से पस्च्मी हिंदी निकली है ना और अर्दमाग दी से दोस्तों पूरवी हिंदी निकली तो यह आप ब्रेंस की उत्त्ति से हो है और आपको सही हो जाता है अंगला कॉस्चन आपका स्क्रीन पर है आपकी वो बताना है आपको कि कौन्सी बोली अत्वा भासा हिंदी के अंत्रगत नहीं आती तो हिंती के अंतरगत नहीं आती तो कौन सी नहीं आती तो कौन सी नहीं आती तो कौन सी बोली अत्मा भासा हिंदी के अंतरगत नहीं आती तो देखो कन्नो जी तो आती है यहना बांगरू भी आती है बांगरू यानि की हरयान भी हरयान भी का दूसरा नाम क्या है बांगरू और अब D भी हिंदी के अंतरगत आती है, तो कौनसी नहीं आती, उरे सर्ट तैलगु नहीं आती, तो तैलगु आपका राइट अंसर D बिलकुर सही हो जाएगा, तैलगु नहीं आती, ठीक है, अंगला कोस्चन आपको बताना यहां पर, कि हिंदी भासा का कौन सा रूप मानक हिंदी के रूप में कौन सा रूप सुईकार किया गया प्रश्न किरमांग फिप्टी बन पूर्वी हिंदी पहारी हिंदी खड़ी हिंदी या फिर दक्षनी हिंदी हिंदी भासा का कौन सा रूप मानक हिंदी के रूप में सुईकार किया गया ये कॉस्चन आप से पूछा गय खुंच अभी बोली का हे वह और मानक हिंदी के रूप में सुईकार किया गया थो वह किया गया खढ़ी बोली याणि की दोस्तों में यहां पर सही हो जाएगा थे नमें ठीक है अंगला question है आपकी screen पर हिंदी की business बोली ब्रज भासा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है ये question तो कई बार पूँचा गया है तो इसके लिए भी हमें तयार रहना है कि जो ब्रज भासा है ये किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है राज भासा के रूप में तकनीकी भासा के रूप में राष्ट्र भासा के रूप में या फिर काब भासा के रूप में किस रूप में ये ब्रज भासा सबसे अधिक प्रसिद्ध है और चार बिकल्पे 52 का अंसर आपको बताना है और यहां पर ब्रज भासा किस रूप में सबसे अधिक प्रिसिद्ध है उत्तर चला जाता है काब भासा के रूप में किस भासा के रूप में काब भासा के रूप में यह प्रिसिद्ध है और D आपका बिल्को सही हो जाता है भार वर्स में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे यहां पर आपके चार विकल्प आपको दिये जाते हैं राजभासा के रूप में राष्ट्र भासा के रूप में बिभासा या पर तकनीकी भासा तो हिंदी को आप किस रूप में रखेंगे confusion वाला प्रस्ण है बहुत सारे लोग जिन्हों ने नहीं पड़ा है वो दोस्तों राष्ट भासा लगाते हैं राष्ट भासा लगा क्या आती है 100% लेकिन हिंदी को हम दोस्तों हमारी हिंदी राष्ट भासा नहीं है हमारी हिंदी राज भासा है क्या है राज भासा राज भास प्रता संस्कृत की अपभरंस है संस्क्रित के तत्सम और संत्सम और तत्भाव रूप आया तो वो वह जो है अपवरेंस कहलाती है जो अब हासा बिगड़ती हुई चली जाती है ठीक है तो संस्कृत की अपवरेंस कौन सी कहलाईगी तो संस्कृत के बाद होता है पाली का जन्म होता है संस्कृत की अपवरेंस पाली पाली की अपवरेंस प्राकृत प्राकृत की अपवरेंस अपवरें अंगला कॉस्चन आपकी स्क्रीन पर भारत में हिंदी को संभिदान की किस धारा के अंतरगत राजभासा घोसित किया गया हिंदी को तो धारा 343, धारा 342, धारा 343, एक या फिर 234, एक तो यहां पर बहुत अच्छे से देखने की ज़ूरत है दोस्तों आपको पता है कि भार 343, एक के तहट, 343, एक के तहट, राजभासा घोसित किया गया और अनुछे 343 से ले करके 359 तक काई का प्रावधान है, भासा संबंदी संभिधान में प्रावधान किये गए हैं, ये भी हमें याद रखना ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, 1947 में गठेत, देव नांगरी लिपी सुधार समीती के अध्यक्ष कौन थे, एक क्वेस्चन कई बार आया है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, 1947 में गठेत, देव नांगरी लिपी सुधार समीती के अध्यक्ष कौन थे, डाक्टर धिरेंदर बरमा, शंपूर्णा अनंद, आचार नरेंदर देव या फिर इनमेसिक कोई नहीं, तो बताईए, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, बर्स, 1947 में गठेत, देव नांगरी लिपी सुधार समीती के अध्यक्ष कौन थे, ये आप से पूचा गया, और most important question है, अनेकों एक्जामों में ये पूचे जाते हैं, और उत्तर हो ज देव नांगरी लिपी सुधार समीती के, हिंदी की आधी जन्यनी है तो कौन सी है, आधी जन्यनी पूचा गया अब यहाँ पर, तो अपन ने देखा था कि हिंदी का जन्म अप फ्रेंस से हुआ, लेकिन अगर आप से पूचा जाए, कि हिंदी की आधी जन्यनी कौन सी है, तो आदी जनिनी में आपने बिल्कुल शही आंसर लगाया है, वो तरह संस्कृत, कौशी है संस्कृत और ये नम्मर आपका बिल्कुल शही हो जाता है, अंगला क्वेस्चन, एक क्वेस्चन कई बार confusion हुए हैं दोस्तों, तो यहाँ पर टकसाली भासा किसे कहते हैं, ये आप से पूचा गया, संस्कृत निष्ट भासा को, ग्रामीड भासा को, परिनिष्ट भासा को, या फिर कृत्रिम भासा को, तो टकसाली भासा किसे कहते हैं, ये question पूचा जाता है, और इस question के लिए हमें तयार रहना है, हैना, ये confuse नहीं होना आपको, क्योंकि टकसाली भासा संस सी बिलकु सही है, ग्वालियर की बोली बताना है, ग्वालियर की बोली कौनसी है दोस्तों, ये question कई बार पूचा गया, ग्वालियर की बोली, हैना, एक ग्वालियर मद्द प्रदेश का एक जला है, और इसकी बोली कौनसी है, बुंदेडी, ब्रजभासा, खड़ी बोली य तो ये बुंदेली पश्चमी हिंदी की मानि जाती है यानि कि दोस्तों आपका ये नंबर है और गवालियर की भासा भी क्या है बुंदेली अंगला question आपके लिए निम्नलकित में भासा की प्रमुक प्रकृति कौनसी है भासा की प्रमुक प्रकृति कौनसी है यह आपको बताना है तो यहाँ पर आपको पता है बताईए कुछ लोग तो बता देते सरलता से कलिष्टता की ओर हैना 100% confusion बाला question है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग सरलता से कलिष्टता की ओर ही लगाते हैं लेकिन आपने कभी अनुभाव किया ऐसे अनुभाव कर लो सीधे सीधे बुलिस्टर जब हम भासा सीखते हैं जैसे आप हिंदी जानते हो आप से कहें कि अंग्रेजी सीखना है तो सबसे पहले अंग्रेजी आपको सरल लगती की कठिन लगती है फिर जैसे आप सीखते जाते हो तो क्या हो जाती है सरल होती जाती है तो अपन क्या करते भासा को अगर सीखते हैं तो सबसे पहले जटलता से सरलता की ओर जैसे भासा ह पी प्रमुक पिर्किरती होती है यह आपको यहाद रखेए है हिंदी किस भासा का सब्द है हिंदी बताना है किस भासा का सब्द है यह कोईश्चन भी आपसे पूछा गया पटाउग से सबी लोग बताएंगे यहाँ पर आपके चार विकल्प दिये जाएंगे आपको यहाँ पर सीधा सीधा उत्तर है कि हिंदी फार्सी भासा का सब्द है और इसको भी आपको याद रखते ना फार्सी यानि यह नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अंगला क्वेश्चन आपके लिए दिया जा रहा है यहाँ पर कि बरतमान में भारतिय संविदान की आठवी अनुसूची में सामिल भासाओं की संख्या कितनी है चौदा, 15, 18 या फिर 20 कितनी मान जाती है बरतमान में भारतिय संविदान की आठवी अनुसूची में सामिल भा भासाओं की संख्या बतानी है और भासाओं की जो संख्या है वो संख्या कितनी है तो आपका उत्तर हो जाता है यहां पर 22 कितनी है वाइस बरतमान में भारतिय संविदान की आठीवी और निसूची में सामिल भासाओं की जो संख्या है वो संख्या है दोस्तों कितनी वाइस और right answer हो जाताब विकल्प नमबर D ठीक है अंगला question अंगला question पैसाची से कौनसी भासा विक्सित हुई है मराथी गुजराती पंजाबी या फिर राजिस्तानी पैसाची से बताना है और पैसाची से मैंने कई बार आपको बताया है कि अगर लहंगा चाहिए पंजाबी लहने के लिए तो पंजाबी और लहंदा लहंदा जो है यह दोनों का विकास दोस्तों पैसाची से हुआ है ठीक है तो यहाँ पर तो आपका सी नमबर बिल्कु सही हो जाता है अंगला question है ब्रजभासा कहां बोली जाती है ब्रजभासा कहां बोली जाती है इलाहबाद में और चाइबम जहासी मत्रा ब्रणदाबन या फिर वनारस में ब्रजभासा कहां बोली जाती है ब्रजभासा की बारे में आपको पता है कि पस्चिमी हिंदी की दोस्तों एक बोली माने जाती है पस्चिमी हिंदी की है ना और यह बताना है कि यह कहां बोली जाती है चार विक पो किश से हुई है dei कई बाशा की उत्पत्ती आपको बताना है कई बार हमने पड़ा है कि सर गुझ्राति राजरतानी पस्चमी हिंदी इनका जो इनकी जो उत्पत्ती हुई है वो सौर्स जैनी अपब्रेंस से हुई है सौर्स जैनी अपब्रेंस से हिंदी भासा की उत्पत्ती यानि की बेकल्प नमबर जो सी है वो आपका बिलकुल सही हो जाता है सी नमबर सही हो जाता है अंगला क्वेस्चन पूछा गया कि संभीधान की आठ भी अनुसूची में कौनसी भासा सामिल नहीं है। भोजपुरी बोडो तो है मैथली भी है डौंगरी भी है भोजपुरी नहीं है भोजपुरी बिहारी हिंदी की है बिहारी हिंदी की दोस्तों आपको पता है बिहारी हिंदी की मैथली भी है भोजपुरी भी है और मगही भी है तो बिहारी हिंदी की एक मैथली भासा ऐसा भी क राजिस्थानी साहित से अबदी साहित से या फिर मैथली साहित से डिंगल भासा का संबंद आपको बताना है और दोस्तों आपको पता है डिंगल और पिंगल आदी काल में दो सेडियों का प्रियों किया गया इनको भासा भी वहां माना जाता है डिंगल और पिंगल है ना और और यहाँ पर राजिस्थानी साहेत से इनका सम्मन्द माना जाता है किसका डिंगल का कीके तो B number आपका बिलकुल सही है, बोली का लगुत्तम रूप क्या है ऐसा भी question आता है, तो आपको तयार रहना है बोली का लगुत्तम रूप बताने के लिए और आपका यहाँ पर लगुत्तम रूप आपसे पूचा गया तो उत्तर आपका हो गया क्या वर्न है लगुत्तम रूप क्या है वर्न या पर सबसे चोटी एकाई क्या है तो वर्न अक्छर या पर घनी अब अंगला question आपको बताना है कि भासा की अभिव्यक्ति के कौन कौन से रूप है मौकेक, लेखित, मौकेक और लेखित या पहरेनिवे से कोई नहीं तो बोले सर हम मौकेक भी भासा की अभिव्यक्ति करते हैं लेखित रूप में भी करते हैं तो भासा की अभिवेक्ति के जो रूप पूचे गए तो रूप में मौकेक और लेकित दोनों आ जाएगा और C आपका बिलकुर सही हो जाएगा, C नम्मर आपका राइट अंसर हो जाएगा, अंगला कोस्चन यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों कि उच्चरित ध्वनी संके सहायता से भाव या बेचार की अभिवेक्ति क्या कहलाती है इसका अंसर आपको बताना है तो उच्चरित ध्वनी संकेतों की सहायता से भाव या बेचार की जो अभिवेक्ति कहलाती है वो कहलाती है क्या भासा, क्या कहलाती है भासा और यह नम्मर आपका बिलकुर सही हो ज जाता है यह नमबर राइट आंसर हो जाता ठीक है भासा और लिपी है तो भासा और लिपी क्या है बताइए भासा और लिपी क्या एक दूसरे के ब्रोधी हैं एक दूसरे की पूरक हैं एक दूसरे की पृतिद्वंदी हैं या फिर इनमें से कोई नहीं भासा और लिपी एक द चला जाता है बी नम्मर आपका राइट आंसर हो जाता है अंगला कोस्चन है भारत संग की राजभासा है तो कौन सी है भारत संग की राजभासा आपको यहां पर चैन करना है तो भारत संग की राजभासा इस प्रकार से अगर कोस्चन आए तो यहां पर आपको दोस्तो ए और भी दोनों लगाना है क्योंकि जभारत संग की राजभासा हिंदी भी है और अंग्रेजी भी है ना तो आपका सी नम्मर यहाँ पर सही हो जाता है हिंदी और अंग्रेजी दोनों मानी जाती है ठीक है भारत की प्रतम देशभासा कौन सी है प्रतम देशभासा बताना है प्रश तो यहाँ पर याद रखे ना भासा विध्यान की द्रष्टी से हिंदी किस प्रकार की भासा है तो आपका right answer हो जाता है दोस्तो, भासा बिज्ञान की दश्टी से, हिंदी किस प्रकार की भासा है, तो भासा है बेयोगातमक, कैसी मानी जाती है, बेयोगातमक भासा मानी जाती है, और ये number आपने बिल्कुल सही answer बताया, ये number right answer है, और जिन भी साथियों ने अभी तक app download न किया गया है और एक कोर्स दोस्तों आपको मात्र बारास रोपे में उपलब्द करवाया जाएगा जहां पर टिर्की वीडियो भी होंगे टॉपिक बाइस टेस्ट भी होंगे और बहुत सारी चीज़ें होंगी कन्नोजी बोली किस जनपद में बोली जाती है मेरट में दहराद किस जनपद में बोली जाती है और श्री नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाता ठीक है यहां पर दोस्तों अपना जो हिंदी भासा का चैप्टर था जिसको हमने सबसे पहले बाले पार्ट में बिश्तृत भी उसका अध्यन किया फिर एक दो तीन पार्ट के माध्यम से इसको पड़ा अब दोस्तों ऐसे कौन से साती हैं जिन्होंने अभी तक सेल्फ स्टडी सेल्फ स्टडी किलासेस जो एप है उसको डाउनलोड नहीं किया वो सभी साती सेल्फ स्टडी किलासेस एप डाउनलोड जरूर कर लें ताकि दोस्तों आप बहां पर अध्यन कर सकें हैनात और जिनको भी अड़ीशन लेना है वो अड़ीशन ले सकते हैं नीचे जो नंबर चल रहा है उस नंबर के माध्यम से दोस्तों आप संपर कर सकते हैं जानकारी ले सकते हैं ठीक है और अपनी तयारी को बहुत अच्छे से टिर्की तरीके से बिस्तरे तरीके से अच्छी बना सकते हैं आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही जय हिन बहुत सारे student को app download नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो course भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूं कि यह जो self study classes इस प्रकार से जब आप play store से करते हैं तो आपका well जो है icon उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से self study classes आपको search करना है और ऐसे icon में आपको app मिलने बाला है ठीक है तो दोस्तों हम देखें कि play store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह self study classes ठीक है यह play store में आपको self study classes का app दिखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहाँ से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहाँ पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे